अब जो योजना है कि आने वाले महीनों में जो सालों साल लगते हैं ट्रेडमार्क्स रेजिस्टर कराने में यह सब अब आउनलाइन शुरू हो रहे हो गए हैं ट्रेडमार्क ऑफिसेज मॉडरनाईज हो गए हैं और इसको कुछ महीनों तक लाना है और 2017 तक केवल एक महीना लगेगा ट्रेडमार्क रेजिस्टर करने में आई पी आर पॉलिसी के पीछे उद्देश ये बड़ा स्पष्ट है कि जैसे अर्थ विवस्ता का विकास होता है और नए नए इन्वेंशन जाते हैं ट्रेड कॉमर्स बिजनस बढ़ता है तो अलग अलग शेत्रों के लिए उनको प्रोफशाद देने के लिए किसी भी बड़ी अर्थ विस्ता को आई पी आर सिस्टम्स उसके कानून उसकी इन्फॉर्स्मेंट की मशिनरी ये हमेशा मौजूद रेनी चाहिए प्राइब बड़न के लिए इन ही चाहिए झाल झाल